नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। राष्ट्रपति भवन से लेकर इंडिया गेट तक की तीन किलोमीटर लंबी सड़क का हिस्सा खुदा हुआ है और यहाँ जगह-जगह जेसीबी काम करती नजर आती है। मोदी सरकार के dream project central vista redevelopment project का काम विरोध के बावजूद पूरी रफ्तार से चल रहा है। राजनीतिक बयानबाजी के साथ अदालत में भी इसका विरोध चल रहा है। पहले मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था। कोर्ट से अनुरोध किया गया था कि इस प्रोजेक्ट के काम पर तत्काल रोक लगा दी जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा करने से इनकार करते हुए कहा था कि तत्काल सुनवाई के लिए हाई कोर्ट में अपील की जाए। इसके बाद 10 मई से दिल्ली हाई कोर्ट में इस मामले की सुनवाई चल रही है। कोर्ट में सरकार का दावा, साइट पर कोविड प्रोटोकॉल फॉलो किया जा रहा है, कोई भी जाकर देख सकता है। हाईकोर्ट में दाखिल याचिका में सवाल उठाया गया था कि कोरोना के खतरे के बावजूद काम क्यों चल रहा है। इस पर केंद्र सरकार के वकील ने कहा था कि Central Vista project के तहत कंस्ट्रक्शन साइट पर लॉकडाउन के पहले से काम चल रहा था। कंस्ट्रक्शन के दौरान ऐसा कैसे संभव है कि मजदूर अपने बीच पर्याप्त दूरी रख सके, ये भी सवाल था। इस सवाल पर सरकारी पक्ष का कहना था कि याचिका में ज्यादातर बातें परसेप्शन के आधार पर की गई हैं। साइट पर कोविड प्रोटोकॉल का पालन किया जा रहा है, इसे कोई भी जाकर देख सकता है। हकीकत क्या है? कंस्ट्रक्शन साइट पर गार्ड किसी को भी नहीं जाने देते, फोटो खींचना तक मना है। राजपथ पर जगह-जगह जेसीबी मशीनें नजर आती हैं। दूर से देखने पर इक्का दुक्का मजदूर भी दिखाई देते हैं, लेकिन मोबाइल निकालते ही वहां तैनात गार्ड रोक देते हैं। बताया जाता है कि यहां फोटो खींचना मना है, हम सिर्फ कंस्ट्रक्शन साइट पर मजदूरों को काम करते देखना चाहते हैं, ऐसे सवाल आम लोग करते हैं। इस सवाल पर साफ मना कर दिया जाता है और कई बार कुछ मीडिया कर्मी भी वहां पहुंचे हैं, लेकिन उनसे भी मना कर दिया गया और जहां काम चल रहा है वहां जाने की इजाजत नहीं दी जाती। कोर्ट में सरकारी वकील ने कहा है कि साइट पर ही मजदूरों के रहने का कैंप बनाया गया है, लेकिन मजदूरों का कैंप किस जगह पर बनाया गया है, अधिकारियों ने इस बात की जानकारी देने से इनकार कर दिया। सुरक्षाकर्मी किसी को भी कंस्ट्रक्शन साइट के भीतर नहीं जाने देते। अब दूसरा सवाल यह है, कोर्ट में सरकार का दावा। याचिका में आरोप लगाया गया है कि बस से मजदूरों को साइट पर ले जाया जाता है, जिससे उनमें कोरोना संक्रमण का खतरा है। याचिका और मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया था कि मजदूरों को सराय काले खां के कैंप में लाया जाता है। इसके जवाब में दाखिल शपथ पत्र में सरकार ने कहा था कि 19 अप्रैल को दिल्ली में कोरोना कर्फ्यू लगने से पहले यहां 400 मजदूर काम कर रहे थे और उनमें से 250 के साइट पर बने कैंप में ही रहने की व्यवस्था की थी। हकीकत क्या है, कितने मजदूर काम कर रहे हैं, कोई ये बताने को तैयार नहीं है। इंडिया गेट वाली साइट पर काम कर रहे किसी मजदूर से बात करना आसान नहीं है। पहले तो आप मजदूरों तक पहुंच ही नहीं पाएंगे और अगर पहुंच भी गए तो उन्हें इस बात के सख्त निर्देश दिए गए हैं कि वो मीडिया से कोई बात ना करें। साइट पर फिलहाल 400 मजदूर काम कर रहे हैं या 250, ये सवाल है।
सभी यही रहते हैं या कुछ काले खां से आते हैं, ये भी सवाल है। कुछ सुरक्षा कर्मियों ने यह जरूर बताया कि सुबह बस मजदूरों को लेकर आती है और शाम को लेकर जाती है, लेकिन कुछ गार्डों का कहना था कि ज्यादातर मजदूर कैंप में ही रह रहे हैं। लॉकडाउन में मेरी नौकरी क्यों खतरे में डालना चाहते हो? सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को लेकर हाईकोर्ट में किए गए दावों को परखने का कोई तरीका नहीं है। राजपथ मानसिंह रोड पर हर तरफ इस तरह के साइन बोर्ड लगे हैं कि आप यहां प्रवेश नहीं कर सकते। केंद्रीय लोक निर्माण विभाग ने अब साइट्स के फोटो खींचने पर भी रोक लगा दी है। चारों तरफ सख्त पहरा है। जब वहां जाने की कोशिश की जाती है तो इस पर गार्ड का जवाब आता है कि बड़ी मुश्किल से ये नौकरी मिली है, लॉकडाउन में घर का खर्चा चल पा रहा है, आप क्यों मेरी नौकरी को खतरे में डालना चाहते हैं? वो इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि सुरक्षा कर्मियों को कितने सख्त निर्देश दिए गए हैं। मानसिंह रोड पर केंद्रीय सुरक्षा बलों की दो बसें भी खड़ी हैं। ये सुरक्षा कर्मी यहां आने जाने वाले लोगों पर नजर रखे हुए हैं। जगह जगह दिल्ली पुलिस के जवान भी तैनात हैं। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट की बाकी साइट भी टिन से घिरी हुई है। इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन के बीच काम चल रहा है। दिल्ली हाईकोर्ट में पड़ी याचिका इंडिया गेट वाली साइट के लिए ही है। इसके अलावा पुराने संसद भवन के पास नए संसद भवन की कंस्ट्रक्शन साइट को टीन की हरे रंग की ऊंची चादरों से घेरा गया है। झिर्री से झांकने पर यहां कंस्ट्रक्शन मशीनें जरूर नजर आ जाती हैं। राजपथ वाले हिस्से पर नवंबर 2021 तक काम पूरा होना है। केंद्रीय लोक निर्माण विभाग ने यानी कि सीपीडब्ल्यूडी ने सेंट्रल एवेन्यू रिडेवलपमेंट के लिए इसी साल जनवरी में 502 करोड़ रुपए का टेंडर निकाला था। ये काम चार सौ सतासी दशमलव शून्य आठ करोड़ रुपए की बिड पर शपूरजी पलोनजी कंपनी को मिला था। 4 फरवरी को यहां काम शुरू हो गया था। तय शर्तों के तहत इस प्रोजेक्ट का काम 300 दिनों के अंदर पूरा किया जाना है। सीपीडब्ल्यूडी की तरफ से कोर्ट में दायर हलफनामे में बताया गया है कि इंडिया गेट राजपथ पर हो रहा काम central vista avenue redevelopment project का केवल एक हिस्सा है। इसके तहत राजपथ पर सार्वजनिक सुविधाओं को सुधारा जा रहा है। ब्रिटिश आर्किटेक्ट एडविन लुटियंस ने जब रायसीना की पहाड़ियों पर तत्कालीन ब्रिटिश साम्राज्य का हिस्सा रहे भारत की नई राजधानी की कल्पना की थी, तब उन्होंने सेंट्रल विस्टा को इसका अहम हिस्सा बनाया था। विस्टा यानी दिलकश नजारा। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जब पूरा होगा तो क्या शक्ल लेगा, यह अभी पुख्ता तौर पर नहीं कहा जा सकता, क्योंकि अभी भी इसके बारे में बहुत सी जानकारियां सार्वजनिक नहीं है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।